आप सभी स्वागत बात करेंगे यहाँ पर एक शानदार कंपनी के बारे में दोस्तों, जिसका यहाँ पर प्रॉफिट में भी हमें ग्रोथ देखने को मिलेगी। और कंपनी का यहाँ पर शेयर का दाम देखेंगे तो मात्र दोस्तों एक सौ चौदह रुपये का दाम हमें देखने को मिलता है। और कंपनी के गुडविल की बात करें दोस्तों तो कंपनी जापानी नज़र आती है और कंपनी का बिजनेस भी बहुत ही यूनिक तरीके का नज़र आता है। मार्केट में आप देखेंगे ऐसी कंपनी दोस्तों बहुत ही कम देखने को मिलेगी। कंपनी पर ईयरली आपको डिविडेंड का बेनिफिट भी दे रही है और साथ साथ इस कंपनी के जो प्रोडक्ट है दोस्तों उसके भी मार्केट में भर भर कर हमें डिमांड देखने को मिलती है। यहाँ पर मैं आपको ऐसे जापानी कंपनी के बारे में बात कर रहा हूँ, है तो जापानी दोस्तों बट इंडिया में काम करती है, लिस्टेड है, इसमें इन्वेस्टमेंट करने का हमें बेनिफिट भी मिल रहा है। तो चलिए देख लीजिए इस कंपनी में क्वालिटी कितनी है, इसमें यहाँ पर फ्रेश एंट्री लेनी चाहिए क्या, उसके बारे में बात करेंगे। और दोस्तों इसके आज क्वार्टर फोर के नतीजे भी आ चुके हैं, तो हमें ईजी हो जाएगा इसके यहाँ पर आगे के डिसीजन लेने में कि कंपनी कितना अच्छा परफॉर्म कर सकती है उसके बारे में। पहले यहाँ पर हम बात करेंगे इस कंपनी के क्लाइंट के बारे में। क्लाइंट इसलिए मैं, मैं आपको बता रहा हूँ कि इस कंपनी के बारे में डिटेल हमें समझ में आता है। क्लाइंट की बात करें दोस्तों तो बताना चाहूँगा, देखिए Maruti Suzuki, Toyota, Honda, Tata Motors, यहाँ पर महिंद्रा एंड महिंद्रा, बोलते हैं बड़े से बड़े और ज़बरदस्त तरीके से जो कंपनीज है ऑटो इंडस्ट्री वो इनके क्लाइंट है। और दोस्तों ये ऑटो इंडस्ट्री से रिलेटेड बहुत से यहाँ पर जो पार्ट होते हैं उनसे रिलेटेड वर्क करती है, बहुत ही यूनिक तरीके के पार्ट है इसके, उसके बारे में आपको आगे बता दूंगा। अब यहाँ पर देखिए इसके यहाँ पर अलग अलग जॉइंट वेंचर आल्सो अवेलेबल है, पार्टनरशिप की है इन्होंने। और यहाँ पर बताना चाहूँगा यूरोप, जापान, यूएसए ऐसे यहाँ पर आपको कंपनी के क्वालिटी प्रोडक्ट सप्लाई होते देखने को मिलेंगे। और कंपनी का नाम देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर क्या है तो JTEKT ऐसा नाम है, JTEKT इंडिया बोल सकते हैं कंपनी को। और यहाँ पर आपको फुलफिल जो यहाँ पर आप देखेंगे कंपनी के बिजनेस के बारे में इंफॉर्मेशन पूरी तरीके से, तो आपको बताना चाहूँगा कंपनी पूरा यहाँ पर सेटिस्फेक्शन करती है दोस्तों यहाँ पर इसके बिजनेस के बारे में, क्योंकि कंपनी का बिजनेस इतना क्वालिटी वाला है, कंपनी ग्लोबल लेवल पर भी अच्छी तरीके से वेटेज रखती है। और साथ साथ बात करें इंडियन लेवल पर भी दोस्तों, यहाँ पर इलेक्ट्रिक व्हीकल के जो यहाँ पर अलग अलग पार्ट होते हैं उसमें भी अपना इन्वॉल्व दे रही है। और आपको बताना चाहूँगा टॉप वर्ल्ड यहाँ पर जो कंपनी है दोस्तों ऑटो इंडस्ट्री के बारे में, उसमें भी इसका नाम आते रहता है। तो कंपनी अच्छी है। और यहाँ पर इसके प्रॉफिट की बात करें तो यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा 243 यहाँ पर परसेंट से कंपनी का प्रॉफिट बढ़ा है दोस्तों। और यहाँ पर आप देख लीजिए 26 मई 2021 की बात, आज के यहाँ पर डेट की बात बता रहा हूँ, और आज के इसके रिजल्ट भी आए वाले हैं, उसी के बारे में हम यहाँ पर देख रहे हैं। अब ये तो बात हो गई। अब यहाँ पर हम बात करेंगे कंपनी के नेट प्रॉफिट के बारे में। तो कंपनी का प्रॉफिट भी अच्छा खासा यहाँ पर क्वार्टरली बेसिस पर बढ़ा है दोस्तों, बट थोड़ा ईयरली बेसिस पर डिक्लाइन हमें होते हुए देखने को मिला है। तो कंपनी के प्रॉफिट में भी हमें थोड़ी जो यहाँ पर ग्रोथ देखने को चाहिए थी, ईयरली बेसिस पर कम है बट क्वार्टरली बेसिस पर अच्छी है। कंपनी के सेल्स दोस्तों देखेंगे तो उसी तरीके से ईयरली बेसिस पर कम है, यहाँ पर क्वार्टरली बेसिस पर अच्छा परफॉर्मेंस है। यहाँ पर आप देखेंगे पिछले क्वार्टर में कंपनी को नेट प्रॉफिट हुआ था, बोले तो 2020 में यहाँ पर सत्ताईस करोड़ का, वो यहाँ पर इस बार देखने को मिला है बारह करोड़ का। बोल तो हमें यहाँ पर 55 परसेंट से डिक्लाइन कंपनी का ईयर ऑन ईयर बेसिस पर प्रॉफिट देखने को मिला है। और दोस्तों यहाँ पर इसके सेल्स की बात करें, वो सेल्स भी हमें यहाँ पर 28 परसेंट से क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर बढ़ते देखने को मिली है। और प्रॉफिट देखेंगे इस बार कंपनी ने कितना कमाया है, तो यहाँ पर 23 करोड़ का प्रॉफिट दोस्तों इस कंपनी ने कमाया है। और यहाँ पर हम बात करें कंपनी के यहाँ पर बिजनेस के बारे में, तो कंपनी बेरिंग जो होते हैं उसका बिजनेस करती है। दूसरी बात दोस्तों, वेरियस टाइप के जो कंपनी जो होते हैं प्रोडक्ट, यहाँ पर आप देखेंगे एरोप्लेन के रिलेटेड हो या अदर प्रोडक्ट हो दोस्तों, यहाँ पर हम कार की बात करें, ट्रक, जितने भी व्हीकल देखेंगे ऐसे भी उनके बारे में जो स्टेयरिंग होती है उसका काम ये कंपनी करती है। सबसे क्वालिटी वाली स्टेयरिंग कोई प्रोवाइड करता होगा दोस्तों तो यही कंपनी है JTEKT. ये कंपनी का बिजनेस बहुत ही अच्छे तरीके से चलता है। और इसके यहाँ पर हम फंडामेंटल की बात करें ना, कंपनी के मार्केट कैप की बात करें तो 2837 करोड़ का कंपनी का मार्केट कैप है। और यहाँ पर हम कर्जे की बात करें दोस्तों तो कर्जा कोई ज़्यादा भी नहीं है कंपनी पर, मात्र 73 करोड़ का। उससे यहाँ पर भयंकर बात करें दोस्तों कंपनी के एडवांटेज की, कंपनी के पास कैश फ्लो अवेलेबल है, प्रमोटर की होल्डिंग देखिए 75 परसेंट की देखने को मिलेगी। और यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा दोस्तों, कैश फ्लो अवेलेबल इसका मतलब है कंपनी प्रॉफिट ज़रूर कमाती है। क्वालिटी की बात ये समझ में आती है कि कंपनी प्रॉफिटेबल है, डिविडेंड यील्ड भी अच्छा है और कंपनी के बुक वैल्यू अच्छी है नज़र आती है। पूरी तरीके से बात करें दोस्तों, इसमें प्रमोटर का स्टेक यहाँ पर 75, यहाँ पर जो पब्लिक है 17 परसेंट, एफ I S चार परसेंट दोस्तों, डी I S तीन परसेंट के ऊपर। और यहाँ पर हम देखें थोड़े बहुत म्यूचुअल फंड के पास भी, और फॉरेन निवेशक ने फिलहाल दोस्तों दो परसेंट के करीब का स्टेक भी इस कंपनी में बढ़ाया है। अब यहाँ पर हम इसके स्ट्रेंथ की बात करें कंपनी के, तो कंपनी देखिए पिछली बार दोस्तों देख लेना 114 करोड़ का यहाँ पर कर्जा कम किया है। कैश फ्लो अच्छा है इस कंपनी का, कैश फ्लो में ग्रोथ अच्छी है। और कंपनी के यहाँ पर प्रमोटर की होल्डिंग सबसे ज़्यादा है 75 परसेंट। बोल तो खुद कंपनी के प्रमोटर को यहाँ पर इस पर भरोसा है, इसलिए कंपनी में अच्छी परफॉर्म कर रही है। इसका यहाँ पर फिफ्टी हाई की बात करें दोस्तों 125 से 130 के बीच में का नज़र आता है हमें, तो इस पर नज़र रखनी पड़ेगी। इस स्टॉक में हमें जैसे गिरावट देखने को मिले दोस्तों पोजिशनल बेसिस पर आप इसमें माल उठा भी सकते हैं। अब यहाँ पर लास्ट डिसीजन आपका रहेगा, मेरा तो काम है आपको सभी चीज़ें देखकर फुलफिल जो करना, जो भी इन्फॉर्मेशन है उसके बारे में आपको जो यहाँ पर डिटेल आती है देखकर पूरा रिजल्ट जैसे हम देख चुके हैं उसके बारे में हम सोच कर भी डिसीजन ले सकते हैं। और मुझे लगता है कि आप यहाँ पर देख भी सकते हैं इसने एक साल में आपको रिटर्न कितने कमा के दिए, एक सौ छत्तीस परसेंट रिटर्न। नो डाउट दोस्तों यहाँ पर इसके रिजल्ट बहुत अच्छे तरीके से है और मुझे यहाँ पर भरोसा भी लगता है कि कंपनी आगे जाकर परफॉर्म करेगी। इसके जो स्टेयरिंग का बिजनेस है ना वो बहुत क्वालिटी वाला है, क्योंकि देखिए जापानी टेक्निक का तो डिमांड आप देख ही सकते हैं कितना बढ़िया है और क्वालिटी का बिजनेस करती है। और डिविडेंड की बात बताना चाहूँगा, देख लेना यहाँ पर आपको डिविडेंड भी देखने को मिलेगा कितना, तो यहाँ पर पंद्रह पैसे का डिविडेंड इस कंपनी ने दिया भी है। अभी आप बोलेंगे पंद्रह पैसे तो बहुत कम है सर, तो मैं आपको बताना चाहूँगा दोस्तों पंद्रह पैसे दिए हैं ये बहुत बड़ी बात है, क्योंकि इतनी छोटी कंपनी कभी डिविडेंड देगी, एक्सपेक्ट भी करा नहीं जा सकता है। इसलिए मुझे लगता है बढ़िया डिविडेंड भी है, सभी के सभी चीज़ें अच्छी है। छोटा स्टॉक है, ज़रूर यहाँ पर बड़ा बनने की कोशिश करेगा और मुझे लगता है कि ज़रूर कंपनी परफॉर्म करेगी। बस आपका लास्ट डिसीजन रहेगा, आपकी मर्जी। Thank you so much दोस्तों, आपका कीमती देकर सभी इन्फॉर्मेशन सुनने के लिए।